हेलो दोस्तों, आपका Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए भारत की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक लड़ाइयाँ लाए हैं, जो प्रत्येक एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन लिए गए हैं और अग्रगामी आने वाले एग्ज़ाम जैसे NTPC, NTPC, group D, UP police, Bihar police, Delhi police, it exam के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं। तो चलो दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हम स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ बातें बता दें कि पहले हम इसके भारत की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक जो लड़ाइयाँ हैं इसके कुछ थ्योरी पोर्शन देखेंगे और उसके बाद इस पे तीस प्लस क्वेश्चन देखेंगे जो प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं। तो आइए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। तो थ्योरी पोर्शन स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रमुख युद्ध वर्ष, देखिए प्रमुख युद्ध वर्ष परिणाम। तो इसमें पहली लड़ाई जो हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध, जो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। यह किनके किनके बीच हुआ था? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच, जिसमें इसका परिणाम निकला कि पृथ्वीराज ने मोहम्मद गोरी को हराया। पृथ्वीराज ने मोहम्मद गोरी को हराया। अगली जो लड़ाई हुई थी दोस्तों, तराइन की द्वितीय युद्ध हुआ था, जो किस वर्ष हुआ था? ग्यारह सौ बानवे ईस्वी। किनके किनके बीच हुआ? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज के बीच हुआ, जिसमें से इसका परिणाम निकला कि मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को हराया। आगे बढ़ते हैं। इसमें से तीसरी लड़ाई चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में ईस्वी में हुआ और किन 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 के बीच हुआ? मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच, सॉरी मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ, जिसमें से मोहम्मद गोरी ने जयचंद को हराया। अगला अगली जो लड़ाई हुई पानीपत की पहली लड़ाई जो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुई, ये किनके किनके बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसका परिणाम ये हुआ कि बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया। बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया। तो दोस्तों, हम ये कुछ थ्योरी पोर्शन देखेंगे, इसके जस्ट बाद तीस प्लस क्वेश्चन देखेंगे, जिससे ये क्वेश्चन आपको याद हो जाए, क्योंकि ये आगे आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो प्रत्येक एग्ज़ाम में एक या दो क्वेश्चन ज़रूर पूछ लिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न, अगले युद्ध पे चलते हैं। अगला युद्ध जो हुआ था खानवा का युद्ध, जो कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी। और किनके किन के बीच हुआ था? बाबर और राणा सांगा के बीच, जिसका परिणाम हुआ था कि बाबर ने राणा सांगा को हराया था। अगला युद्ध चंदेरी का युद्ध किनके किन के बीच? बाबर ने, बाबर और मेदिनी राय के बीच कब हुआ था? पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी, जिसका परिणाम हुआ बाबर ने मेदिनी राय को हराया। ये चार प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है किसी भी युद्ध के बारे में, जिस तरह हम बता रहे हैं इसी तरह क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं। तो अगला युद्ध जो हुआ घाघरा का युद्ध, कब हुआ? पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी। किनके किन के बीच हुआ था? बाबर और अफगान के बीच, इसका परिणाम हुआ था कि बाबर ने अफगानों को हराया। अगला युद्ध जो हुआ चौसा का युद्ध, कब हुआ? पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी। किनके किन के बीच? शेरशाह और हुमायूं के बीच, इसका परिणाम हुआ शेरशाह और हुमायूं, सॉरी शेरशाह ने हुमायूं को हराया था। अगला युद्ध कौन सा हुआ? कन्नौज का युद्ध हुआ था। कब हुआ? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी। किनके किन के बीच हुआ था? शेरशाह और हुमायूं के बीच। इस युद्ध में भी शेरशाह ने हुमायूं को हराया था। अगला प्रश्न, अगला युद्ध जो हुआ था कन्नौज का युद्ध, कब हुआ? पंद्रह सौ चालीस। इसमें शेरशाह और हुमायूं के बीच ही हुआ था, जिसमें शेरशाह ने हुमायूं को हराया। अगला जो युद्ध हुआ था पानीपत की दूसरी लड़ाई, जो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी, और किनके किन के बीच हुआ था? अकबर और हेमू के बीच। अकबर ने हेमू को हराया। और अगला जो युद्ध हुआ था हल्दीघाटी का युद्ध, कब हुआ? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी। किनके किनके बीच हुआ? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ, जिसका परिणाम यह निकला कि अकबर ने महाराणा प्रताप को हराया था। अगला युद्ध जो हुआ प्लासी का युद्ध, किनके किनके बीच हुआ था? अंग्रेज और सिराजुद्दौला के बीच। इसमें किसने कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी, जिसका परिणाम निकला कि अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया था। अगला युद्ध पानीपत की तीसरी लड़ाई, जो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी, किनके किनके बीच? अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ था। इस जिसका परिणाम निकला कि अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया। इस पे एक मूवी भी बन चुकी है जो जस्ट अभी 2019 के करीब निकला था।
अगला क्वेश्चन, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ। किनके किनके बीच? अंग्रेज और मीर कासिम के बीच, जिसमें इसका परिणाम निकला कि अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया था। अगला युद्ध प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। और भारत चीन युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी। और प्रथम भारत पाक युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। और अट्ठारह नंबर अट्ठारह का युद्ध, द्वितीय भारत पाक युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर। ये जितने अभी युद्ध पढ़े हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, एक बार दो बार इसको याद करने की कोशिश करें और एग्ज़ाम देने से पहले इसे ज़रूर देखें। चलिए तो हम थ्योरी पोर्शन पढ़ लिए, अब इसका ऑब्जेक्टिव करते हैं, देखते हैं आपको कितना याद हुआ। तो भारत की ऐतिहासिक महत्वपूर्ण लड़ाइयाँ, जिसमें से पहला प्रश्न है तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो इस इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों, और यदि जिसका आंसर पता हो उसको question box sorry comment box में ज़रूर लिखें, और जिस क्वेश्चन पर डाउट हो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी, जो कि अभी ऊपर पढ़ के हम आ रहे हैं। प्रश्न दो, तराइन का प्रथम युद्ध किनके बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, पृथ्वीराज और मोहम्मद गोरी के बीच। अगला प्रश्न पर चलते हैं, तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा बी, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी। अगले प्रश्न पर चलते हैं, तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? सॉरी, तराइन का द्वितीय युद्ध किनके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ए, मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, चंदावर का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ए, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, प्रश्न छः, चंदावर का युद्ध किनके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर होगा सी, मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच। अगला प्रश्न, पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ये पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। पानीपत की पहली लड़ाई किनके बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा सी, बाबर और इब्राहिम लोदी। अगला प्रश्न, खानवा का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा बी, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। प्रश्न दस, खानवा का युद्ध किनके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ए, बाबर और राणा सांगा के बीच। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। चंदेरी का युद्ध कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में चंदेरी का युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन, चंदेरी का युद्ध किनके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर होगा बी, बाबर और मेदिनी राय। अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये जितने क्वेश्चन लिए हैं प्रत्येक एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों। इसको आप एक बार, दो बार, तीन बार वीडियो देखें और इसको याद करने की कोशिश करें। तो प्रश्न तेरह है, घाघरा का युद्ध कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं, घाघरा का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, बाबर अफगान। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं, चौसा का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो इनका राइट आंसर होगा सी, शेरशाह और हुमायूं के बीच। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों, चौसा का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, जिस क्वेश्चन का आंसर पता हो दोस्तों आप उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और जिस क्वेश्चन पे डाउट भी हो उसका भी कमेंट, उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपका आंसर ज़रूर देंगे। तो सोलह का चौसा का युद्ध कब हुआ था? ये पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं, कन्नौज का युद्ध कब हुआ था? इसका भी राइट आंसर होगा ए, पंद्रह सौ चालीस ईस्वी। अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों, कन्नौज का युद्ध किनके बीच हुआ था?
इसका राइट आंसर होगा सी, शेरशाह एवं हुमायूं के बीच। सॉरी दोस्तों, हुमायूं, इसमें दो तीन बार टाइपिंग हो गया, इसके लिए सॉरी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा ए, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। पानीपत का दूसरी लड़ाई किनके बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी, अकबर और हेमू के बीच हुआ था। अगला प्रश्न, हल्दीघाटी का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ये। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। हल्दीघाटी का युद्ध किनके बीच हुआ था? जो आपका चार ऑप्शन है, इस चार ऑप्शन को देखिए और इसका आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर होगा सी, अकबर और महाराणा प्रताप। अगले अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा डी, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन प्रश्न चौबीस, प्लासी का युद्ध किनके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ए, औरंगजेब और सिराजुद्दौला। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा बी, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। पानीपत की तीसरी लड़ाई किनके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ए, अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं दोस्तों। बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं दोस्तों। बक्सर का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? इसका राइट आंसर होगा बी, अंग्रेज और मीर कासिम के बीच।
अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा बी। दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और जिस क्वेश्चन के बारे में पता हो उसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, भारत चीन युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। अगला प्रश्न पर बढ़ते हैं। प्रथम भारत पाक युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए प्रथम भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था, अर्थात ए आंसर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न, द्वितीय भारत पाक युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर होगा, बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा सी उन्नीस सौ इकहत्तर। द्वितीय पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था। तो ये वीडियो यदि आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ।